हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग देखते हैं H D F Paytm H D F C bank credit card के बारे में जानते हैं, उसका क्या कस्ट है, Annual charges क्या है, कितना कैशबैक है, आपको Annual charges कैसे नहीं देना पड़ेगा, क्या करने से आपके Annual charges उसका नहीं देना पड़ेगा, ये सब के बारे में हम लोग जानेंगे आज की वीडियो में। तो फिर अब हम है H D F C bank की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। तो फिर यहाँ पहले हम लोग देख लेते हैं पेटीएम एफ डी एफ सी के क्रेडिट कार्ड, जैसे आप देख सकते हैं, तो उसकी फीचर्स के बारे में हम लोग जानेंगे। उसका थ्री परसेंट क्या कैशबैक है। आप जो, जो भी पेटीएम से ख़रीदेंगे, मॉल, मूवी और मिनी ऐप, उसमें से जो भी ख़रीदेंगे आपको थ्री परसेंट का कैशबैक मिलेगा। मतलब मॉल, मूवी और मिनी ऐप छोड़ के बाकी जो भी कुछ आप लोग स्पेंड करेंगे पेटीएम में पर, मान लीजिए आपने रिचार्ज किया, बिल पेमेंट किया, ये सब के ऊपर टू परसेंट कैशबैक लगेगा। और बाकी वन परसेंट कैशबैक और दूसरे जगह कहीं भी आप लोग कुछ शॉपिंग कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, तो उसमें आपको वन परसेंट का कैशबैक मिल जाएगा। और फिर आप जो खर्चा करेंगे उसको आपको पचास दिन के बाद पेमेंट करना पड़ेगा। पचास दिन के लिए वो इंटरेस्ट फ्री रहेगा। मान लीजिए आपने जनवरी के महीने में खर्चा किया, जो भी उसका बिल बना उसको आपने फरवरी मार्च के महीने में पेमेंट करना होगा। और ये कैशबैक कब नहीं मिलेगा आपको, जब अगर आपने वॉलेट में मनी दे लोड कर रहे हो, फ्यूल पे स्पेंड कर रहे हो या फिर ईएमआई पे स्पेंड कर रहे हो, इसके ऊपर आपको कैशबैक नहीं मिलेगा। और जो कैशबैक मिलेगा वो आपको मिलेगा पेटीएम की गिफ्ट वाउचर के रूप में। आपको वो गिफ्ट वाउचर आप पेटीएम में ही स्पेंड कर सकते हैं। अगर आपकी कार्ड कहाँ गुम हो जाता है, कुछ हो जाता है, आप अगर ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर कॉल सेंटर में कॉल करके रिपोर्ट करते हो तो फिर आपको जो भी उसके अंदर फ्रॉड ट्रांजैक्शन हुआ होगा उसको आपको नहीं देना पड़ेगा। ये उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस है, जो कि बहुत अच्छी बात होता है। आपको वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेव्ड ऑफ हो जाएगा। आपको मैक्सिमम एक साइकिल के अंदर टू फिफ्टी रुपीज़ का फ्यूल चार्ज वेव्ड ऑफ होगा आपका वन परसेंट के हिसाब से। आप अगर दस हज़ार से ज़्यादा खर्चा कर रहे हो तो आपको वन परसेंट की उसमें कैशबैक मिलेगा। ये है एक्स्ट्रा, ये माइलस्टोन बेनिफिट है। आप एक साल में इस हिसाब से बारह सौ रुपये तक कैशबैक अर्न कर सकते हो। तो फिर ये जो बारह सौ रुपये होगा आपको, तो उस हिसाब से वन परसेंट के कैशबैक के हिसाब से आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये स्पेंड करना पड़ेगा। हर महीने का लिमिट है हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़, आपको मतलब मंथली हंड्रेड रुपीज़ ही वन परसेंट कैशबैक मिलेगा।
जो मैक्सिमम है वो हंड्रेड रुपीज़ है। अब देख लेते हैं इसका फ़ी क्या है, आपको कितना फ़ी देना पड़ेगा। आपको इसका जो मंथली फ़ी है वो forty nine plus G S T है। आपको ये forty nine rupees waived off हो जाएगा, मतलब नहीं देना पड़ेगा अगर आप पाँच हज़ार रुपये एक महीने में स्पेंड करते हैं। नॉन ई एम आई पे जो स्पेंड करेंगे वो टोटल पेमेंट आप करेंगे, वो ई एम आई नहीं होगा, तभी आपको ये forty nine plus G S T जो मंथली चार्जेस है वो आपको वेव्ड ऑफ हो जाएगा। आपका मंथली चार्जेस अगर forty nine plus G S T है तो फिर Annual charges हो गए six hundred plus G S T. काफ़ी कॉस्टली है मेरे हिसाब से। ये सब था Paytm HDFC credit card के बारे में कुछ जानकारी, कुछ नॉर्मल फीचर्स उसका, उसका फीस, उसका benifits. आशा करती हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो फिर Tech Dipti को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए।